हेलो दोस्तों, madhya pradesh के number one channel for daily current affair study universe में आपका स्वागत है। आज है 10 मई 2019 और यह हमारी 150वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में कब विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है 8 मई। हाल ही में 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया गया है। दोस्तों, यह दिवस प्रतिवर्ष लोगों को किसी भी समय कहीं भी मदद करने के लिए दुनिया भर के अधिकारियों और स्वयंसेवकों के असाधारण योगदान और अविश्वसनीय उपलब्धियों को पहचानने के लिए मनाया जाता है। यह दिवस रेड क्रॉस के अंतर्राष्ट्रीय समिति के संस्थापक जीन हेनरी केंट और ये पहले नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त करता थे, इनके जन्मदिन पर मनाया जाता है। दोस्तों, रेड क्रॉस दिवस की जो 2019 में थीम थी वह थी लव। और आपको बता दें, रेड क्रॉस समिति का जो हेडक्वार्टर है वह स्विट्जरलैंड जिनेवा में है। तो दोस्तों, इतना आपको वर्ल्ड रेड क्रॉस डे के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोसॉफ्ट की अमेजन वर्ल्ड कप चैंपियनशिप में भारत ने कौन सा पुरस्कार जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है दूसरा। भारत ने इस चैंपियनशिप में दूसरा पुरस्कार जीता है। दोस्तों, इस टीम में भरत सुंदल, आकाश भदाना और वासु कौशिक शामिल थे। इस टीम का नाम टीम कोयली था। दोस्तों, इस टीम ने ऑटोमेटेड प्रदूषण रोधी और ड्रग डिलीवरी मास्क के विकास के लिए दिया है। दोस्तों, यह मास्क अस्थमा के रोगियों तथा श्वसन रोगों से पीड़ित लोगों के लिए तैयार किया गया है और इसी मास्क के लिए इन्हें यह द्वितीय पुरस्कार दिया गया है। तो इतना आपको इस चैंपियनशिप के बारे में याद रखना है कि इसमें भारत को द्वितीय पुरस्कार प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और बांग्लादेश मिलकर किसके नाम पर फिल्म निर्माण करेंगे? तो इसका सही ऑप्शन है शेख मुजीबुर रहमान। इनके नाम पर मिलकर भारत और बांग्लादेश एक फिल्म का निर्माण करेंगे। दोस्तों, आपको बता दें, शेख मुजीबुर रहमान को बांग्लादेश का राष्ट्रपिता कहा जाता है। भारत की सरकारी प्रसारक प्रसार भारती के सह निर्माण से यह फिल्म बनाई जाएगी और इसका निर्देशन श्याम बेनेगल द्वारा किया जाएगा। तो इतना आपको इनके बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है बांग्लादेश की, तो आपको मैप में बांग्लादेश के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है बांग्लादेश को दर्शाती है। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और करेंसी है टका। बांग्लादेश के राष्ट्रपति हैं अब्दुल हामिद और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। तो दोस्तों, इतना आपको बांग्लादेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीबीडीटी के अनुसार ऑनलाइन आयकर रिटर्न में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है 19 प्रतिशत। हाल ही में ऑनलाइन आयकर रिटर्न में 19 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है सीबीडीटी के अनुसार। दोस्तों, यह 2017-18 की तुलना में 19 प्रतिशत अधिक है। 2018 और 19 में यह टोटल 19 प्रतिशत हुआ है। हाल ही में खबर फैलाई गई थी कि आयकर रिटर्न में कमी आई है, इसके लिए यह क्लैरिफिकेशन के लिए सीबीडीटी ने रिपोर्ट जारी की है। तो इतना आपको इस रिपोर्ट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईवीएम मशीन का प्रथम बार उपयोग कहां किया गया था? तो इसका सही ऑप्शन है केरल। केरल में ईवीएम मशीन का प्रथम बार उपयोग किया गया था। दोस्तों, 1982 में 19 मई को केरल की विधानसभा परूर में ईवीएम मशीन का उपयोग किया गया था। इसके बाद 2004 में पूरी तरह से ईवीएम मशीन का उपयोग चुनाव में किया जाने लगा। दोस्तों, अब बात आई है केरल की, तो आपको मैप में केरल के बारे में बता दें। मैप में ये जगह केरल को दर्शाती है। केरल की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। केरल के गवर्नर हैं पी सदाशिवम, केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनराई विजयन और केरल की राजधानी है तिरुअनंतपुरम। तो दोस्तों, इतना आपको केरल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh के किस शहर में दुनिया की दुर्लभ जड़ी बूटियां मिलेंगी? तो इसका सही ऑप्शन है जबलपुर। Madhya Pradesh के जबलपुर में दुनिया की दुर्लभ जड़ी बूटियां मिलेंगी। दोस्तों, आचार्य विद्यासागर के सानिध्य में पूर्णायु आयुर्वेद संस्थान की भूमि पूजन किया गया है। 20 एकड़ क्षेत्र में यह आयुर्वेद चिकित्सालय महाविद्यालय, शोध केंद्र और इस संस्थान का निर्माण किया जा रहा है जबलपुर में, और यहीं पर ये दुर्लभ जड़ी बूटियां मिलेंगी। अब दोस्तों, अब बात आई है जबलपुर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट जबलपुर के बारे में बता दें। त्रिपुरी महाकौशल के क्षेत्र के नाम से जबलपुर को जाना जाता है।
Madhya Pradesh का दूसरा सबसे बड़ा जिला है जबलपुर। भारत का पहला झंडा सत्याग्रह है 1923 में जबलपुर में किया गया था। रानी दुर्गावती, पंडित जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय और महर्षि योगी वैदिक विश्वविद्यालय, ये सभी जबलपुर में ही स्थित हैं। दोस्तों, भेड़ाघाट धुआंधार जलप्रपात यहीं पर स्थित है। भारत का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र जबलपुर में बनाया गया है। Madhya Pradesh का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज 1947 में जबलपुर में स्थापित किया गया था। Madhya Pradesh table tennis association और Madhya Pradesh बैडमिंटन एसोसिएशन ये जबलपुर में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको जबलपुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में माधव मेनन का निधन हुआ, इन्हें किस उपनाम से जाना जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है कानूनी शिक्षा के पितामह। इन्हें कानूनी शिक्षा के पितामह के रूप में माधव मेनन को जाना जाता है। दोस्तों, इनका निधन हाल ही में तिरुवनंतपुरम में हुआ है। इन्होंने बेंगलुरु में national law school of India, Paschim Bengal में national university of juridical science और भोपाल में नेशनल जुडिशियल एकेडमी की स्थापना की थी। दोस्तों, इन्हें भारत सरकार द्वारा पद्म पुरस्कार से भी नवाजा गया है। तो आपको याद रखना है, कानूनी शिक्षा के पितामह माधव मेनन की हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व थैलीसीमिया दिवस पर किस जिले में रक्तदाता शिविर लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर जिले में विश्व थैलीसीमिया दिवस पर एक रक्तदाता शिविर लगाया गया है, जिसमें लोगों ने अपने रक्त का दान दिया है। दोस्तों, अब बात आई है सागर जिले की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सागर के बारे में बता दें। Madhya Pradesh की प्रथम विश्वविद्यालय, जिसे हम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, इसकी स्थापना 1946 में सागर में ही की गई थी। प्रथम फॉरेंसिक लैब Madhya Pradesh में सागर में ही बनाई गई है। Madhya Pradesh का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज भी सागर में ही बनाया गया है। Madhya Pradesh में एरण से लिखित सती का साक्ष्य प्राप्त होता है, जो सागर जिले में है। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य यह भी सागर जिले में ही स्थित है। और दोस्तों, स्टेनलेस स्टील कारखाना और पद्माकर समारोह यहीं पर मनाया जाता है। तो इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आदमगढ़ पहाड़ियों की शैलचित्र देखने अब कितना चार्ज लगेगा? तो इसका सही ऑप्शन है पच्चीस रुपए। पच्चीस रुपए चार्ज अब आदमगढ़ पहाड़ियों के शैल चित्र देखने में लगेगा। दोस्तों इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये है कि ये आदमगढ़ पहाड़ियां कहां, किस जिले में स्थित हैं? ये बहुत इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको बता दें ये पहाड़ियां madhya pradesh के होशंगाबाद जिले में स्थित हैं। दोस्तों आपको बता दें पच्चीस रुपए भारतीय लोगों के लिए लगेगा और तीन सौ रुपए चार्ज जो है वह विदेशी पर्यटकों के लिए लगेगा। और आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है, आदमगढ़ पहाड़ियां होशंगाबाद जिले में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुर्घटनाओं पर लगाम लगाने किस जिले में यातायात पुलिस अब पेट्रोलिंग करेगी? तो इसका सही ऑप्शन है सिंगरौली। सिंगरौली जिले में यातायात पुलिस दुर्घटनाओं पर लगाम लगाने पेट्रोलिंग करेगी। दोस्तों आपको बता दें सिंगरौली जिले के एसपी दीपक शुक्ला ने अभी निर्देश दिए हैं, हर वाहन पर उसकी गतिविधि पर नजर रखी जाएगी। इसके लिए ट्रैफिक पुलिस अब खुद पेट्रोलिंग करेगी। दोस्तों अब बात आई है सिंगरौली की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सिंगरौली के बारे में बता दें। दोस्तों 24 मई 2008 को सीधी से अलग करके सिंगरौली जिला बनाया गया। आपको बता दें इसमें तीन विधानसभा सीटें हैं, चितरंगी, सिंगरौली और देवसर। एनटीपीसी का मुख्यालय यहीं पर स्थित है और madhya pradesh की ऊर्जा राजधानी के नाम से सिंगरौली को जाना जाता है। ऊर्जांचल प्रसिद्ध नाम है और कोयला भंडार के लिए प्रख्यात है सिंगरौली। देवसर की पहाड़ियां इसी जिले के उत्तर पश्चिम भाग में स्थित हैं। दोस्तों मैडन में madhya pradesh की ऊर्जा राजधानी है। मारा गुफाएं भी सिंगरौली जिले में ही स्थित हैं। तो दोस्तों इतना आपको सिंगरौली के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मां तुझे सलाम कार्यक्रम कहां आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सतना। हाल ही में सतना जिले में मां तुझे सलाम कार्यक्रम आयोजित किया गया है। दोस्तों आपको बता दें यह कार्यक्रम भारतीय सिंधु महिला शाखा द्वारा कार्यक्रम आयोजित किया गया है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य तीस विशेष तीस विशेष क्षेत्रों में कार्य करने वाली महिलाओं को सम्मानित करना है। अब दोस्तों बात आई है सतना की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको सतना के बारे में बता दें। चूना उद्योग और सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है सतना। रीवा संभाग का एक जिला है सतना। सतना में ही चित्रकूट जो पावन शहर है यह स्थित है। सतना में ही मैहर जहां पर मां शारदा का मंदिर है और मैहर को ही सरकार द्वारा पवित्र नगर घोषित किया गया है, यह सतना जिले में ही स्थित है। अलाउद्दीन खां अकेडमी भी सतना के मैहर में ही स्थित है।
आपको बता दें, भरतकूप, मंदा कामदगिरी पर्वत, हनुमान धारा, सीता रसोई, गुप्त गोदावरी ये प्रमुख स्थल हैं सतना में दार्शनिक स्थल हैं। भरहूत में प्रसिद्ध स्तूप मौजूद है और मझगांव में हीरे की खदानें हैं। तो दोस्तों, इतना आपको सतना जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में Madhya Pradesh में राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है पी वी सिंह। वर्तमान में Madhya Pradesh में राज्य निर्वाचन आयुक्त हैं पी वी सिंह। दोस्तों, आप स्क्रीन पर आपको कुछ और नाम दिखाई दे रहे हैं, इनके बारे में आपको बता दें, राजेंद्र तिवारी ये Madhya Pradesh में वर्तमान में राज्य महाधिवक्ता हैं। एस के सेठ Madhya Pradesh के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। गोपाल भार्गव Madhya Pradesh में नेता प्रतिपक्ष हैं। तो इतना आपको इन चारों के बारे में बारे में याद रखना है। अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो दोस्तों, कल जो क्वेश्चन दिया था उसका बहुत से लोगों ने आंसर सही दिया है और उसका सही आंसर था सिवनी। अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन की। तो आज क्वेश्चन है, हाल ही में डॉक्टर शफकत मोहम्मद खान ट्रॉफी किसने जीती है? तो आपको आंसर करना है इन चारों संभाग में किसने जीती है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, वीडियोस को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे वो भी अपने आने वाले एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकें। दोस्तों, बहुत से कमेंट आते हैं कि Madhya Pradesh के कुछ क्वेश्चन लेते हैं, तो दोस्तों इसका रीजन एक है कि Madhya Pradesh से डेली तीन या चार ही क्वेश्चन बनते हैं। और आपको बता दें, इसके अलावा Madhya Pradesh में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं या एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वह सिर्फ और सिर्फ Madhya Pradesh से नहीं, पूरे वर्ल्ड और india के जीके और करंट अफेयर से भी पूछे जाते हैं। तो जो भी क्वेश्चन पर डे लेकर आता हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं आपके एग्जाम के लिए। मैं बार-बार दोहराता हूं, बार-बार बताता हूं कि ये क्वेश्चन आप नोट कर लें, आपके एग्जाम के लिए बहुत जरूरी हैं, तो आप नोट जरूर किया करें। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।